या कुंदे दुतुशार हार दवला, या शुब्रवस्त्रां वृता, या वीणा वरडंड मंडित करा, या श्वेत पद्मासना, या ब्रह्मा चुत्शंकर प्रभुतिभी, देवैसदा वंदिता, सामाम पातु सरस्वति भगवति, नीशेश जाद्या पहाँ, है नमस्कार दोस्तों, मैं उर्शव गौताम, दलो अफ इट्रेक्शन कोच, और मोटिविशन स्पीकर में स्वागत करता हूं आप सब का आज के इस वीडियो में, मैं आप लोगों के साथ 555 मेथड के बारे में बात करने वाला हूं, सिखाने तो वाला हूं लेकिन जो आपने समझा है 555 को कुछ additional bonus देने वाला हूं, कुछ tips देने वाला हूं कैसे guaranteed 5 days में आप आपके desire को manifest कर पाएंगे, तो चलिए साथ चिट चेक नहीं करते हैं, without wasting any further time, let's just start the video. तो मेरे प्यारे दोस्तो 555 मेथड या कहलो manifesting ritual ये क्या है, तो ये scripting से ही बनी हुई एक शाखा है आप समझ सकते हैं, जैसे आप journaling करते हैं, आप आपकी story लिखते हैं, इसी प्रकार से एक single affirmation को आप 55 times 5 days तक लिखेंगे continuously, एक भी दिन skip कियें बिना, तो ये concept है 555 method का, अब 555 यानि 5 बार ही क्यों लिखना है, 3 times भी होता है, लेकिन 5 बार ज्यादा significant क्यों है, क्योंकि उसके पीछे reason है, numerology में number 5 को transformation का number कहा गया है, यानि कि आप transform कर रहे हो उस path पे, इसलिए हम 5 का use कर रहे हैं इस चीज में, इस ritual में, अब बात करते हैं कि ये ritual कौन perform कर सकता है, कोई भी इंसान इस ritual को perform कर सकता है, चाहे आप beginner हो, चाहे आप intermediate हो, चाहे आप expert हो, कोई भी इंसान अगर law of attraction शुरू कर रहा है, तो मेरे हिसाब से ये पहली exercise उस इंसान को करनी चाहिए as a beginner, अब जो भी चीज को manifest करना चाहते हो, सबसे पहले उसका goal picture आपके जहन में, आपके दिमाग में clear कर लो, कि आप क्या manifest करना चाहते हो, तो हम example के साथ शुरू करते हैं कि मैं manifest करना चाहता हूँ 10,000 रुपे, आने वाले 5 दिनों में, अब यहाँ पर सबसे ज़्यान में देने वाली बात यह है, कि बहुत लोगों के लिए ये technique fail हो जाती है, उसका कारण है, वो शुरू करने से पहले इस पर believe नहीं करते, believe is the most important aspect of this technique, believe करना जरूरी है, क्या आपको believe है कि ये technique करके, जो मैं चीज चाहता या चाहती हूँ, उसे हासिल कर पाऊंगा, अगर आपको believe है, तो ये technique आपके लिए है, और आपकी life में उस चीज को आने से परमात्मा भी नहीं रोख पाएंगे, सबसे पहले जरूरी सवाल खुद को पूछो, क्या मुझे भरोसा है कि ये technique मैं use करूंगा, तो मेरी problem solve हो ज या था 10,000 रूपे, तो ये goal picture clear है मेरे मन में, कि मेरे पास 10,000 रूपे है, अब आपने बहुत सारे वीडियो में दिखा होगा, कि जो affirmations हम लिखते है, usually हम उसे English में लिखते है, लेकिन मैं आपको ये कहता हूँ, कि affirmations जो आप लिखेंगे, आप उस भाशा में लिखेंगे, कि जिस भाशा से आपकी सुभा होती है, शुरुवात होती है, हिंदी से होती है, गुजराती से होती है, मराथी से होती है, तमिल तेलगू, जो भाशा आप बोलते हो, उस भाशा में आपको आपके affirmations लिखने है, अब बात करते है, affirmations में क्या लिखना है, ज्यादा लेंदी बड़े लंबे चोड़े नहीं लिखने हैं दो चीजे तीन चीजे clear होने चीजे पहली चीज कि आप खुश हो यह feeling उस affirmation में clear होने चीजे खुश हो मतलब कि मैं बहुत खुश हो अब कारण क्या है खुश होने का क्योंकि मेरे पास 10,000 रुपे हैं 10,000 रुपे आ चुके हैं य आपको आपने reason दे दिया कि आप क्यों खुश हो यानि कि goal clear हो गया आपकी खुशी clear हो गई और time clear हो गया कि आपको कितने दिनों में यह चीज चाहिए कि इस हफते में मेरे पास 10,000 रुपे आ रहे हैं या 10,000 रुपे आने वाल है या 10,000 रुपे आ चुके हैं अब आप यह इसके बारे हम बाद में बात करेंगे अभी हम मुद्दे पे रहते हैं अब आपने affirmations ये लिख दिया पहली line आपने लिखी ऐसी आपको 55 times लिखनी है 55 times आप जब लिखोगे लिखने के बाद ये activity 5 days continue करनी है अब सवाल आता है कि sir इसे हम कब लिखें बहुत सारे लोग exercise सुबह early morning करनी है ब्रह्मा मुरत में करें तो best है अगर ब्रह्मा मुरत में नहीं उठ सकते तो जब आपके घरवाले सो रहे हैं उसे एक घंटा पहले उठ जाईए अगर वो साथ बज़े उठते है तो आप 6 बज़े उठ जाईए लेकिन इससे परफॉर्म जरूर करें तो actually यह बात सुनने में कोई interested नहीं होता है क्योंकि सबको अपनी problem का solution चाहिए solution बस इतना है अगर solution चाहिए तो बस यही solution था आप वीडियो बन कर सकते हो अगर science जानना इसका तो आप continue भीजिए देखे दोस्तों सबसे पहले subconscious mind को आपको reprogram करना ज़रूरी है उस चीज को attract करन के लिए जैसे समझ लिए दोस्तों आपका subconscious mind एक soil है एक जमीन है जिससे fertilize करना ज़रूरी है तब जाके आप उसमें बीज रोप होगे तो वो पौधा बनेगा पेड़ बनेगा उगेगा राइट तो subconscious mind को fertilize करना ज़रूरी है यानि उसे reprogram करना ज़रूरी है इस idea को conceive करना ज़रूरी है कि क्या चीज़ आपको चाहिए तो यह पर दो चीज़े होती है सबसे पहले तो आप एक order लिख रहे हो आपने order दे दिया साथी साथ consciously जब आप उस चीज़ को लिख रहे हो तो उस चीज़ को बोल रहे हो अफर्म कर रहे हो जैसे मैं कहता हूं जिस चीज़ को आप फर्म करते जाते हूं वो इवेंचुली आपकी reality बन जाती है कि छोटा सा science है इस technique के पीछे अगर मैं बताने जाओ तो घंटो घंटो लेक्टर दे सकता हूं लेकिन आपको वो लेक्टर अभी उस लेक्टर की आवशक्ता नहीं है आको बस इतनी आवशक्ता है कि भरोस जरुपे का यह example आप हर जगा apply कर सकते हो चाहे अप relationship manifest कर रहे हो तो शुरुवात किसी छोटी चीज से करिए अगर crush को manifest करना चाहते हो तो छोटी चीज से शुरुआत कीजिए और अगर job के लिए है तो job के लिए भी छोटी चीज से शुरुआत कीजिए कौन सी छोटी manifestation आपसे बहतर कोई नहीं जानता मैं तो बहुत दूर का हूँ तो आप देखिए आपका manifestation क्या है उसके according आप शुरू करें अब दूस्तों बात आती है FAQ frequently asked question तो sir क्या हम इसे pen से लिखे है pencil से लिखें तो आपको लिखना है pencil मिट सकती है हमें हमारा intention मिटाना नहीं है आपक कुछ नहीं करना जो journal आपके पास पड़ी है उस journal को कोई जगा संभाल के रख दीजिए ना जलाना है ना फेकना है कुछ नहीं करना उसको संभाल के रख देना है क्यों रखना है इसके उपर बहुत interesting video आने वाला है आपका एक portfolio बनेगा कि आप manifest कितनी जल्दी कर पा रहे हो उसके बाद अगर question की बात करें तो sir क्या हम इसे laptop में या mobile में notes में लिख सकते हैं तो strictly मना करूंगा नहीं लिख सकते और लिखेगा भी मत क्यूं आपका focus lose हो सकता है आपका focus split हो सकता है जब भी आप mobile कर अपने mobile में लिखना शुरू क्या कोई notification आ गई क्या करोगे और दू कास हुआ है वो अभी भी बच्चा है तो बच्चे को बच्चे की तरह सिखाना पड़ता है याई ABCD पैन ले लो हाथ में paper ले लो लिखना शुरू करो जरूरी नहीं है कि आपको जर्नल में लिखो कोई single single pages में भी लिख सकते हो तो ये question आपका clear हुआ दूसरा तो अभी दो desire clear कीजिए कि आपका desire क्या है तो हम शुरू करते हैं तीन example गाड़ी पैसा और प्यार तो अगर हम प्यार के लिए कहें तो मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरा relationship पहले से ज्यादा healthy हो चुका है हो रहा है आपके उपर है आपकी इस तीस में ज्यादा conceive कर पा रहे हो अगर लाड़ी के लिए तो मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरे पास मेरी dream car आ चुकी है पैसो के लिए मैं बहुत खुश हूँ मेरे पास इस हफते में या एक्स वाइज टाइम में इतने something something पैसे हैं ये तीन example से आप relate कर सकते हैं आपकी जो भी problem है आप उसके according affirmation बना के लिख सकते हैं तो इंतजार मत करिए opportunity आती है लेकिन हम चुक जाते हैं तो फटावटसी से opportunity को पकड़िए पैन उठाइए paper लीजिए और लिखिए आपकी किस्मत आपके हाथों पर जाते जाते एक छोट इसी शायरी सुनाना चाहूंगा शेर पता नहीं शायर या शेर है लेकिन आपके काम का है मत कर यकीन तेरे हाथों की लकीरो पर अरे नसीब उनके भी होते हैं जिनके हाथ नहीं होते तो बगवाने तो हमें खुबसूरत हाथ दी हैं इस्तमाल करो पैन लो कागस लो और लिख लो अपनी जिंदगी तो बस दोस्तो थोड़ा फिल्मी होगा माफी चा आइकन को अन कर लिजे क्योंकि ऐसी वीडियो ऐसी इंफोर्मेशन में लाता रहता हूं ताकि आपके जिन्दगी बहतर नहीं खुबसूरत बन जाए सुबस दोस्तो दोस्तो मैं हूं आपका गुरू मेंटो रिशाब गौतम हाथ जोड के दिल की गहराईयो से आपका भूलूंगा मैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत एंग जय श्रु कृष्णा